एयरफोर्स का जो फर्स्ट इंटेक है 2022 का, इसका जो एग्ज़ाम था 12 से 18 जुलाई के मध्य कराया गया था। इसका देखिए कहीं ना कहीं अभी तक रिजल्ट जारी नहीं किया गया है। तो अब तक देखा जाए तो कहीं ना कहीं दो मंथ आपके होने वाले हैं, लेकिन अभी तक इंडियन एयरफोर्स का जो एग्ज़ाम है जो 12 से 18 जुलाई के मध्य कराया गया था उसका रिजल्ट ओपन नहीं किया गया है। रीज़न आप यहाँ से देख सकते हैं, जो रीज़न एक महीने पहले बताया गया था सेम वही रीज़न आज भी नोटिस बोर्ड पर लगा हुआ है। जो इंडियन एयरफोर्स की जो ऑफिशियल वेबसाइट है सेम वही नोटिस लगा हुआ है और ऐसा ही नोटिस एक enrolment से संबंधित है। देखिए सब कुछ बात करेंगे क्या कुछ मैटर है, और आप यहाँ से इसको नोटिस में साफ साफ यहाँ से देख सकते हैं। I think आप यही कुछ देख रहे हैं, due to administrative reason declaration of result star first 2021 online examination held, और ऐसा ही same due to administrative reason लिख दिया है। जो कैंडिडेट क्या था कि जिन कैंडिडेट की पीएसएल जारी हो गई थी 31 मई को, देखिए आप यहाँ से देख सकते हैं पीएसएल जारी हुई थी 31 मई को सेकंड इंटेक 2021 वालों की, लेकिन अभी तक उनकी enrolment list जारी नहीं की गई है। आप यहाँ से देख सकते हैं जून आपका बीत चुका है, आपका जुलाई, अगस्त और आपका सितंबर भी आठ दिन हो चुके हैं, आठ सितंबर आज हो चुका है, लेकिन इंडियन एयरफोर्स की जो enrolment list है वो अब तक पब्लिश नहीं की गई और ना ही इसका रिजल्ट अनाउंस किया गया है। तो कहीं ना कहीं ड्यू टू एडमिनिस्ट्रेटिव रीज़न आप यहाँ से इसको देख सकते हैं, इसमें एयरफोर्स वालों की कमी नहीं है। ऊपर से ही आप यहाँ से इसको देख सकते हैं जो प्रशासनिक रीज़न है, और ऊपर से आप जो कोई भी सरकार में बैठा हुआ है उसने साफ साफ बता दिया। आप यहाँ से इसको देख सकते हैं ड्यू टू एडमिनिस्ट्रेटिव रीज़न केवल यही लिख कर आ रहा है, कोई इसमें एक्सप्लेन नहीं किया गया है कि क्या कुछ रीज़न है। कुछ रीज़न हो उनको हमको भी बताइए, क्या इनकी मंशा है, ये साफ नहीं हो पा रहा है। आखिर ये चाहते क्या हैं? यदि आपको वैकेंसी नहीं लेनी थी तो आपने एग्ज़ाम क्यों कराया था, आपने पीएसएल जारी क्यों की थी? इनके अंदर की मंशा कैसे जानेंगे क्या कुछ है? और कैंडिडेट काफ़ी परेशान हो रहे हैं और जो कैंडिडेट इंतज़ार कर रहे थे इसका रिजल्ट आएगा, उसके बाद आपका सेकंड फेज़ होगा, सेकंड फेज़ के बाद उनका देखिए कहीं ना कहीं थर्ड फेज़ होगा, मेडिकल होगा, और इकतीस अक्टूबर को इनकी पीएसएल जारी होनी थी, लेकिन आज सितंबर हो चुका है, सितंबर के बाद आपका अक्टूबर मंथ आ जाएगा। तो क्या इनकी जो पीएसएल इकतीस अक्टूबर को जारी की जाएगी? देखिए पीएसएल तो बाद में आएगी, पहले तो रिजल्ट अनाउंस करें, रिजल्ट के बाद आपका सेकेंड फेज़ भी होना है, उसके बाद आपका थर्ड फेज़ भी होना है। और मैं enrolment के साथ साथ में बात कर रहा हूँ, जो कैंडिडेट, उन कैंडिडेट की गलती क्या है, आपको पता होगा कि मार्च 2020 में लॉकडाउन लगाया गया था और लॉकडाउन लगाने के पश्चात इनका जो एग्ज़ाम था मार्च में एयरफोर्स का जो एग्ज़ाम था जो फर्स्ट इंटेक था 2020 का होना था, लेकिन पोस्टपोन होता रहा था और नवंबर में आपका एग्ज़ाम हुआ था। और ये वही कैंडिडेट हैं जो कैंडिडेट फर्स्ट इंटेक 2020 की तैयारी कर रहे थे, लेकिन आज enrolment डेट की तैयारी कर रहे हैं, इंतज़ार कर रहे हैं कि इनका जो enrolment list है कब तक जारी किया जाएगा। कोई भी स्पेसिफिक रीज़न नहीं बताया जा रहा है। जब इंडियन एयरफोर्स द्वारा पर हम कॉल मिलाने की कोशिश करते हैं या फिर बाई ईमेल के थ्रू कोशिश करते हैं उनसे कांटेक्ट करने की, तो वहाँ पर कोई हमको रीज़न नहीं बताया जाता है। केवल एक ही बात बताई जाती है कि जो कुछ होगा सी ए एस बी की ऑफिशियल वेबसाइट को आप लगातार चेक करते रहें, वहीं से आपको बता दिया जाएगा। डिले की एक सीमा होती है। देखिए कहीं ना कहीं जो पैटर्न था 20 से 25 दिन बाद आपका जो रिजल्ट था आ जाता था एग्ज़ाम के बाद, लेकिन ऐसा नहीं हो पाया है। आपको पता होगा इस एग्ज़ाम में मात्र 16 से 17 जिन कैंडिडेट की एज होती है वही कैंडिडेट बैठते हैं, तो कहीं ना कहीं अपने घर से जाकर दूर तैयारी करते हैं। क्या आप चाहते हो इस रीज़न को भी बता दो। देखिए अभी स्टार फर्स्ट का कहीं ना कहीं जो रिजल्ट है वह नहीं आ पाया, तो अभी नोटिस कहाँ से आएगा सेकंड इनटेक 2022 वालों के लिए। तो कहीं ना कहीं देखिए बहुत ज़्यादा गलत किया जा रहा है, जिस तरीके से आप यहाँ से देख सकते हैं ड्यू टू एडमिनिस्ट्रेटिव रीज़न, ये एडमिनिस्ट्रेटिव आप यहाँ से लगा सकते हैं, प्रशासनिक जो रीजंस है उनकी वजह से आपका जो चाहे आपका रिजल्ट हो चाहे आपका enrolment list हो वो डिले हो रही है। अभी फर्स्ट इनटेक हो नहीं पा रहा है, सेकंड इनटेक आपको पता होगा एयरफोर्स साल में दो बार एग्ज़ाम कंडक्ट कराता है और एक साल में दो बार आपको क्या है कि वह ट्रेनिंग के लिए भी भेज देते हैं। अभी क्या था कि मेरे कांटेक्ट में कैंडिडेट थे, मैंने एक वीडियो भी बनाई थी, आपको पता होगा अगस्त में उनकी ट्रेनिंग कंप्लीट हो गई थी और जो बेलगावी था जो कर्नाटका में पड़ता है वह बिल्कुल खाली हो चुका था, उनके जितने भी स्क्वाड्रन थे वह खाली हो चुके थे और उसके बाद वो आपकी ट्रेनिंग भी करा देते, लेकिन ऐसा नहीं हो पाया। तीन मंथ हो चुके हैं, इकतीस मई आपको पता होगा इकतीस मई 2021 को पीएसएल जारी की गई थी, जो कैंडिडेट फर्स्ट इनटेक से सेकंड इनटेक में ऑटोमेटिक हो गए थे ड्यू टू कोविड नाइन्टीन पेंडेमिक की वजह से। तो अभी क्या था कि उनका रिजल्ट enrolment list नहीं आई है, उनका रिजल्ट भी नहीं आ पाया है। आगे सरकार चाहती क्या है ये स्पष्ट मंशा अपनी बता दे कि सरकार ये चाहती है। देखिए जो कैंडिडेट सोलह से सत्रह साल की उम्र में अपना क्या है कि करियर बनाने की कोशिश कर रहे हैं, क्या वो भी प्रोटेस्ट करने के लिए सड़कों पर उतरें? क्या उनको भी अपने रिजल्ट के लिए सड़कों पर उतरना पड़ेगा? क्या आप हमारा रिजल्ट क्यों नहीं जारी कर रहे हैं? और एक जो पैटर्न था आपका, जो सीक्वेंस था, आप उस सीक्वेंस को भूल चुके हैं। और देखिए आपको पता होगा मार्च, हाँ, अप्रैल और मई में कंडीशन बिगड़ी थी। जो कंडीशन ज़्यादा ख़राब हुई थी वह अप्रैल और मंथ मई मंथ में आपकी ज़्यादा कंडीशन ख़राब हुई थी। इनका जो एग्ज़ाम था अप्रैल में होना था, लेकिन कहीं ना कहीं कोविड नाइन्टीन पेंडेमिक की वजह से आपका जो एग्ज़ाम था डिले कर दिया गया था दो मंथ। लेकिन अब तो कोरोना वायरस भी नहीं है, अब क्या रीजंस है उस रीजंस को बताइए। आखिरकार ये रीजंस हैं, इस रीजंस की वजह से हम आपका रिजल्ट नहीं दे रहे हैं, या फिर हम आपको अब वैकेंसी नहीं लेंगे, हमारे पास जो कुछ था हम अब यहीं सब कुछ समाप्त कर देंगे। आखिर इनकी मंशा क्या है ये स्पष्ट करें। आखिर चाहते हैं कि जो जिस तरीके से एसएससी वाले कैंडिडेट हों, चाहे आपका अदर एग्ज़ाम की तैयारी कैंडिडेट कर रहे हों, तो वो जिस तरीके से सड़कों पर उतरते हैं और अपने एग्ज़ाम को लेकर, अपने रिजल्ट को लेकर, क्या यही चाहते हैं सब कुछ यही इन कैंडिडेट को करना पड़े?
कुछ स्पष्ट नहीं हो पा रहा है आखिर होने क्या वाला है। आपको पता होगा, देखिए अभी क्या है कि सितंबर मंथ चल रहा है और इस मंथ में क्या था आपका जो सेकंड इंटेक तो होता था उसका एग्ज़ाम भी सितंबर मंथ में करा दिया जाता। अभी क्या है कि आपका फर्स्ट इंटेक का रिजल्ट भी नहीं आया, enrolment का रिजल्ट भी नहीं आया, आपका enrolment जो लिस्ट है वो भी पब्लिश नहीं की गई है। आखिर आखिरकार आपके मन में क्या है उसको बता दी सरकार। देखिए इसमें केवल यही रीजंस बता दिया गया ड्यू टू एडमिनिस्ट्रेटिव रीजंस। तो आखिर आप चाहते क्या हो वो बता सकते हो कि हम अब वैकेंसी नहीं लेंगे, हमारा जो कुछ था हम सब कुछ बंद कर देंगे, सब कुछ स्पष्ट बता दे आपको। ये तो कोई बात नहीं हुई कि आपका ड्यू टू एडमिनिस्ट्रेटिव रीजंस और आपका जो एग्ज़ाम है डिले कर दिया गया, आपकी जो enrolment list है वो डिले कर दी गई है। ये तो कोई स्पष्ट क्लियर रीजंस नहीं हुआ। और अभी क्या है कि सितंबर मंथ है और अब क्या होगा आगे आप बोलेंगे जब नेक्स्ट, जब अभी तो काफ़ी कहीं ना कहीं कंडीशन है काफ़ी अच्छी है मई, मई मंथ के बाद, तो जो कुछ कराना चाहते थे सब कुछ करा सकते थे इन तीन से चार मंथ के अंदर, क्योंकि कहीं ना कहीं जो कोरोना वायरस के जो केस थे बहुत ही ना के बराबर रहे थे आपके जून जुलाई अगस्त, अभी सितंबर में भी ना के बराबर हैं। आगे क्या होगा, आप कोरोना के नाम पर फिर से इसे डिले कर दोगे तो आप चाहते क्या हो इसको बता सकते हो कि जिस तरीके से आपका enrolment list है, आपका जो एग्ज़ाम है वो भी नहीं हो पा रहा है और आगे की जो प्रोसेस है वो आपकी कहीं ना कहीं ढीली पड़ चुकी है। जिस तरीके से एक सीक्वेंस फॉलो करता था एयरफोर्स और एक पैटर्न में चल रहा था, बिल्कुल कहीं ना कहीं एकदम कोलैप्स कर गया है। जिस तरीके से आप यहाँ से जिसको देख सकते हैं, कहीं ना कहीं सरकार की मंशा क्या है ये स्पष्ट नहीं हो पा रही है। आप बता सकते हो कि आपका क्यों जो कैंडिडेट तैयारी कर रहे हैं वो तैयारी छोड़ सकते हैं और जो कैंडिडेट इंतज़ार कर रहे हैं अपने रिजल्ट का, अपने enrolment list का, और इनकी बहुत सारे ऐसे कैंडिडेट हैं कहीं ना कहीं जो एज ओवर हो रहे हैं। इन कैंडिडेट की जो एज थी 21 प्लस कर जाएगी जब उनकी enrolment list आप कब जारी करोगे, जब सभी कैंडिडेट 21 प्लस एज ओवर कर जाएंगे। तो ये सब कुछ बता रहे हैं। और उससे पहले क्या था कि कैंपेन भी चलाया गया था ट्विटर पर कि एयरफोर्स का जो रिजल्ट है उसको जारी करो, और साथ साथ में फिर से हम एक ऐसी कोशिश करेंगे, और मैं लगातार ईमेल करता रहता हूँ लेकिन ईमेल पर कोई भी स्पष्ट जानकारी नहीं दी जाती है। और जो कैंडिडेट थे क्या कि वो अपना ट्रेनिंग कंप्लीट कर चुके हैं तो उनको इस पे इसके बारे में ज़्यादा कुछ पता नहीं है। वो साफ साफ बता रहे थे हमारी जो ट्रेनिंग है इकतीस अगस्त तक कंप्लीट हो चुकी थी और इसके बाद आपकी जो भी बेलगावी था बिल्कुल खाली था ट्रेनिंग के लिए। लेकिन जिस तरीके से एडमिनिस्ट्रेटिव इसमें अपना पंजा फंसा रहा है तो कहीं ना कहीं बहुत गलत बात है। और अपना एक जो पैटर्न जो चल रहा था उस पैटर्न को दोबारा से चलाना पड़ेगा यदि आप कहीं ना कहीं चाहते हो कि जो कैंडिडेट एक शांतिपूर्ण तरीके से तैयारी कर रहे हैं और बिना किसी प्रोटेस्ट के इस तरीके से तैयारी करते रहें तो आपको बिल्कुल वह सीक्वेंस फॉलो करना पड़ेगा।
तो यही आपको बताना था और हम लगातार कांटेक्ट करने की कोशिश, कांटेक्ट किससे करें यार, कोई स्पष्ट नंबर भी तो उससे कांटेक्ट करें। कांटेक्ट करते हैं तो उसमें साफ साफ बता देते हैं हम, ये नहीं है वो नहीं है। आज बिल कभी कभी तो आपकी, आपको पता होगा आपने भी कॉल मिलाया होगा, मिलाया नहीं है तो आप यहाँ से देख सकते हैं जो इंडियन एयरफोर्स की जो ऑफिशियल वेबसाइट है, यहाँ पर इस नंबर को नोट कर लें, जो टाइमिंग दिया गया है। इसके बाद आपका आप यहाँ से इसको देख सकते हैं, जो ईमेल आईडी दी गई है, साथ साथ में जो टोल फ्री नंबर दिया गया है टेली, आप यहाँ से देख सकते हैं। तो इस नंबर पर आप कॉल करेंगे तो आपसे केवल यही रिप्लाई आएगा कि आपका जो सी ए एस बी जो ऑफिशियल वेबसाइट है उस पर ही आपका सब कुछ जारी किया जाएगा। लेकिन यहाँ पर नोटिस वही सेम है, काफ़ी दिन हो गए रिजल्ट नहीं आ पा रहा है। जिस तरीके से एक सीक्वेंस चलता था बिल्कुल एकदम कोलैप्स कर गया है। तो आशा करेंगे कि आपका जो रिजल्ट है और जो कैंडिडेट रिजल्ट का इंतज़ार कर रहे हैं, साथ साथ में जो कैंडिडेट नेक्स्ट इनटेक का इंतज़ार कर रहे थे कि नेक्स्ट वैकेंसी आएगी, उनकी जो एज है कहीं ना कहीं लास्ट रह रही थी, तो उन कैंडिडेट के लिए कहीं ना कहीं आप बहुत ज़्यादा डिमोटिव करने वाली बात कर रहे हो। आपको पता है जिस तरीके से लगातार सब कुछ चल रहा है तो कहीं ना कहीं बहुत ज़्यादा गलत हो रहा है। आपको अपना पैटर्न लागू करना पड़ेगा। जिस तरीके से आप 2018 के बाद एक साल में दो बार वैकेंसी लाने के लिए जिस तरीके से आपने पैटर्न लागू किया था, उसका आपका देखिए एक वैकेंसी कंप्लीट नहीं हो पा रही है, दो वैकेंसी तो आप जब कंप्लीट करोगे। उन कैंडिडेट से पूछो जिन कैंडिडेट ने नवंबर में एग्ज़ाम दिया था और आज देखिए एक मंथ बाद नवंबर आ जाएगा और अभी तक क्या है कि उनका enrolment list नहीं किया गया है। तो जिस तरीके से जो कुछ चल रहा है बहुत गलत चल रहा है, इस पर कहीं ना कहीं बहुत जल्द कार्रवाई करनी चाहिए, यही हम आशा करेंगे। और जो नेक्स्ट इनटेक है उसका भी नोटिफिकेशन जारी करना चाहिए और साथ साथ में जो नेक्स्ट आपका क्या है कि रिजल्ट है उसके बाद नेक्स्ट पैटर्न है वो भी जल्दी से जल्दी कहीं ना कहीं जारी करना चाहिए। यही आपको बताना था और इस वीडियो को अधिक से अधिक शेयर करें। और क्या है कि हम एक कैंपेन फिर से चलाने की कोशिश करेंगे संडे को, और अधिक से अधिक आप इस वीडियो को शेयर करेंगे तो इससे अधिक से अधिक जो यूट्यूबर्स हैं वो कांटेक्ट में आएंगे। तो एक कैंपेन चलाएंगे तो कहीं ना कहीं एक हो सकता है कि जो डिफेंस मिनिस्ट्री है उसका ध्यान इस तरफ जाए और आपका जो पैटर्न है वो फिर से लागू हो जाए और आपका जो रिजल्ट है और जो कैंडिडेट enrolment list का इंतज़ार कर रहे हैं वो enrolment list में उनका क्या है कि सेलेक्ट कर दिए जाएँ। तो यही अपडेट देना था। थैंक्स, जय हिंद।